हिल गया वर्ल्ड क्रिकेट कांप उठी ऑस्ट्रेलियाई टीम। अफगान के पठानों ने क्रिकेट के मैदान पर फायर बनकर पहले तोड़ा मैक्सवेल का घमंड, फिर तोड़ा वर्ल्ड क्रिकेट का सबसे बड़ा रिकॉर्ड, बर्बाद हो गई ऑस्ट्रेलिया। जिस गेंदबाज को निकम्मा समझ रहे थे लोग, उसके ऊपर जताया राशिद खान ने सबसे ज़्यादा भरोसा। इतने बड़े मैच में सबसे छोटा खिलाड़ी वर्ल्ड क्रिकेट का सुपरस्टार बन गया। डब्ल्यू की तरह दिखा रहा था अपने डोले शोले। अफगान के पठानों ने मैच हराकर ऑस्ट्रेलिया को करा दिया मैदान पर लुंगी डांस। अब भारत से होगा सबसे बड़ा मुकाबला, नहीं काम आई पैट कमिंस की हैट्रिक। पूरे भारत को खून के आँसू रुलाने वाली टीम को अफगान के पठानों ने चटाई धूल। आज वर्ल्ड क्रिकेट में ऐसी भगदड़ मची जिसकी कल्पना किसी ने नहीं की थी। लोग सोच रहे थे कि ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के सामने अफगान पठान कितनी देर तक टिकेंगे, एक से दो घंटा, दो से चार ओवर। लेकिन अफगान के पठानों ने पुष्पा स्टाइल में मैदान पर फायर होकर ऑस्ट्रेलिया की ऐसी धज्जियाँ उड़ाई कि ऑस्ट्रेलिया के सभी खिलाड़ी मुँह छिपाकर भाग रहे थे। जो टीम कहकर मैच जीतती थी, जो टीम घमंड में चूर थी, जो किसी भी हाल में हार नहीं मानती थी, आज वो टीम अफगान के पठानों के सामने लुंगी डांस करने पर मजबूर हो गई। जिस खिलाड़ी ने पूरे भारत को खामोश कराया, जिसकी गेंदबाजी ने वर्ल्ड क्रिकेट को डराया था, आज उन सभी खिलाड़ियों के मुँह पर ताला लग गया। राशिद खान के खिलाड़ी ने मैदान पर ऐसा तांडव मचाया कि क्रिकेट जगत के बड़े से बड़े खिलाड़ियों के पैर उखड़ गए। जिस खिलाड़ी को लोग निकम्मा समझते थे, जिसको राशिद खान की सबसे बड़ी गलती समझ रहे थे, वही खिलाड़ी राशिद खान का हीरा निकला और राशिद खान ने बता दिया कि अफगान के पठानों में कितना दम है। वो कभी भी किसी भी हाल में मैच का रुख पलट सकते हैं। अफ़गानिस्तान की टीम ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर इतना बड़ा इतिहास रचा कि अब ऑस्ट्रेलिया के सामने भारत जैसी टीम खड़ी होगी। भारत से मुकाबला ऑस्ट्रेलिया का इतना आसान नहीं होगा। इसलिए क्रिकेट पंडित कह रहे हैं कि टी वर्ल्ड कप से ऑस्ट्रेलिया की छुट्टी हो गई। जब आप इस रिपोर्ट को देखेंगे और समझेंगे तो आप भी राशिद खान और उनकी टीम को सैल्यूट करेंगे कि एक छोटे से देश की एक छोटी सी टीम इतने बड़े देश को घुटने पर कैसे गिरा चुकी है। साथ में आपको यह भी बताएँगे कि राशिद खान का यह हीरा खिलाड़ी कौन था जिसने अकेले ऑस्ट्रेलिया की टीम की धज्जियाँ उड़ा दी। ऑस्ट्रेलिया और अफ़गानिस्तान के बीच टी वर्ल्ड कप 2024 का अड़तालीसवां मुकाबला खेला गया। इस मैच में राशिद खान की टीम ने बड़ा उलटफेर करते हुए ऑस्ट्रेलिया को धूल चटाई और वनडे वर्ल्ड कप 2023 में मिली हार का बदला भी चुकता किया। अफ़गानिस्तान की जीत के साथ ही सेमीफाइनल का पेच भी फंस गया। एक समय ऑस्ट्रेलिया की तराजू में रखा मैच गुलबदीन नईब ने अकेले दम पर पासा पलट दिया। इस गेंदबाज ने एक के बाद एक ऑस्ट्रेलिया के विस्फोटक बल्लेबाजों को पवेलियन लौटाना शुरू कर दिया। नईब ने चार विकेट चटकाकर ऑस्ट्रेलिया को रौंदने में सबसे बड़ी भूमिका निभाई। अफ़गानिस्तान से मिले एक सौ उनचास रन के टारगेट का पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया के लिए जीत आसान लग रही थी, लेकिन गुलबदीन नईब 20 रन देकर चार विकेट और नवीन हक 20 रन देकर तीन विकेट की आग उगलती गेंदों के आगे ऑस्ट्रेलिया ने पूरे ओवर खेले बिना ही एक सौ सत्ताईस रन पर दम तोड़ दिया। एक समय मैक्सवेल के क्रीज पर जमे रहने से ऑस्ट्रेलिया की जीतने की उम्मीदें ज़रूर थी, लेकिन नईब ने उन्हें आउट कर बड़ा विकेट दिलाया। मैक्सवेल उनसठ रन बनाकर चलते बने। ऑस्ट्रेलिया के बाकी बल्लेबाज फ्लॉप रहे। बिना खाता खोले ही ट्रेविस हेड नवीन का शिकार बने। वार्नर तीन रन ही बना सके। कप्तान मार्श बारह रन बनाकर पवेलियन लौटे। टिम डेविड दो रन और मार्कस स्टोइनिस ग्यारह रन पर सस्ते में निपट गए। अफ़गानिस्तान की इस जीत से सेमीफाइनल का पेच फंस गया। भारत का सेमीफाइनल में पहुँचना लगभग तय है। वहीं ऑस्ट्रेलिया का अगला मुकाबला भारत से है। ऑस्ट्रेलिया को सेमीफाइनल में पहुँचने के लिए हर हाल में जीत चाहिए होगी। दूसरी तरफ़ अफ़गानिस्तान का अगला मैच बांग्लादेश से है। इस मैच को जीतकर अफ़गानिस्तान भी सेमीफाइनल का टिकट कटाने की कोशिश में रहेगा। हालाँकि अफ़गानिस्तान और ऑस्ट्रेलिया अपने अगले मुकाबले जीतते हैं तो रन रेट में पेच फंसेगा, क्योंकि दोनों के चार चार अंक हो जाएँगे।
ऐसी स्थिति में भारत के भी चार अंक रहेंगे, लेकिन रन रेट काफ़ी बेहतर है, उसका सेमीफाइनल में पहुँचना आसान हो जाएगा। दरअसल कमेंट्री कर रहे मोहम्मद कैफ ने जैसे ही देखा कि राशिद खान ने गुलबदीन नईब को गेंद पकड़ा दी, वैसे ही ये कहने लगे कि ये राशिद खान का सबसे गलत फैसला होगा। जब आपके पास एक से बढ़कर एक तूफानी गेंदबाज है तो आपको ऐसे गेंदबाज को गेंद नहीं देनी चाहिए। लेकिन इस गेंदबाज ने यह साबित कर दिया कि राशिद खान ने भरोसा जताकर मेरे ऊपर कोई गलत फैसला नहीं किया। मैच खत्म होने के बाद गुलबदीन नईब ने कहा, मैं राशिद खान का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि उन्होंने बड़े मैच में मुझ पर भरोसा जताया और मैं उनके भरोसे पर खरा उतरा। अफ़गानिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर इस रोमांचक मुकाबले से वर्ल्ड क्रिकेट को बड़ी चेतावनी दी है।